हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं इंटेस्ट का क्वेश्चन जो Class 12 Chemistry का सेकेंड चैप्टर का है, क्वेश्चन नंबर 2.12। चलो मैं इसे सॉल्व करने सिखाता हूं। पहले एक बार क्वेश्चन को आप रीड कर लो कि क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है और क्या हमें कैलकुलेट करने के लिए बोला गया। देखो क्वेश्चन को रीड करके पढ़ लिए क्वेश्चन को। तो देखो क्वेश्चन में बोला गया है calculate osmotic pressure in pascal, मतलब हमें ऑस्मोटिक प्रेशर को पास्कल में कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है। तो सबसे पहले मेरा फोकस रहेगा ऑस्मोटिक प्रेशर को कैलकुलेट करने में, फिर मैं उसको बाद में पास्कल में चेंज करके दिखा दूंगा आंसर। ठीक है, तो सबसे पहला काम है कि क्वेश्चन में बोला गया है ऑस्मोटिक प्रेशर को कैलकुलेट करने के लिए। क्लियर, कब कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है? जब एक सॉल्यूशन बनाया गया है और सॉल्यूशन में 1 ग्राम पॉलीमर लिया गया है। 1 ग्राम क्या लिया गया बच्चों? पॉलीमर। ठीक है, और जिसका मोलर मास, देखो मास ऑफ पॉलीमर कितना है समझ लो, मास ऑफ पॉलीमर, तो यहाँ पे साफ साफ अक्षरों में लिखा हुआ है 1 ग्राम पॉलीमर, मतलब मास ऑफ पॉलीमर कितना हो गया 1 ग्राम। फिर पॉलीमर का मास कितना है, मोलर मास, मोलर मास कितना दे रखा है क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में हमें मोलर मास ऑफ पॉलीमर भी दे रखा है जी, मोलर मास ऑफ पॉलीमर भी दे रखा है कितना, तो दिया हुआ है बच्चों 185000 ग्राम पर मोल। क्लियर, ये ग्राम पर मोल में है जी। फिर देखो वहां दे रखा है volume of solution, volume of solution कितना है बच्चों, 450 M L, 450 M L। Clear. फिर आगे क्वेश्चन में दे रखा है एट 30 डिग्री सेल्सियस, मतलब टेम्परेचर की वैल्यू कितना दे रखा है, टेम्परेचर की वैल्यू दे रखा है 37 डिग्री सेल्सियस। क्लियर, अब ये सब सारे चीज़ें दे रखा है और हमसे बोला गया है क्या निकालने के लिए, बोलो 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 क्या निकालने बोला गया है, ऑस्मोटिक प्रेशर। ठीक है, तो बच्चों ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, अगर फॉर्मूला याद है, फॉर्मूला अगर बच्चों को याद है कि ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है, कैसे निकालते हैं, तो क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। तो पहले आप लोग बताओ कि ऑस्मोटिक प्रेशर निकालने का फॉर्मूला क्या है। तो देखो ऑस्मोटिक प्रेशर निकालने के लिए अगर फॉर्मूला आप लोग पढ़े हो तो लिखा हुआ होगा W B R T divided by M B and V into V, W B R T divided by M B into V. ठीक है, अब इन सब टर्म्स को समझ लो बाबू, तो आपको क्वेश्चन आसानी से समझ में आ जाएगा कि डब्ल्यू बी क्या है। तो डब्ल्यू बी को बोलते हैं हम लोग मास ऑफ सॉल्यूट। किस नाम से जानते हैं बच्चों? मास ऑफ सॉल्यूट के नाम से। देखो डब्ल्यू बी, ये रहा आपका W B mass of polymer है, ये रहा आपका डब्ल्यू बी। और कैपिटल एम बी क्या है जी? तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट क्या है बच्चों? मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट तो दे रखा है क्या, ये मेरा क्या हो गया, एम बी हो गया। क्लियर। फिर देखो वो वी क्या है, यहाँ पे वी क्या है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। वी क्या है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। लेकिन बच्चों जो वी है ना वो किस में लेना है आपको, लीटर में। किस में लेना है बच्चों, लीटर में। लेकिन यहाँ तो किस में दे रखा है, मिलीलीटर में, मिलीलीटर में दे रखा था। तो हमें क्या करना है कि इसको मिलीलीटर को किस में कन्वर्ट करना है, लीटर में। तो थाउजेंड से क्या करेंगे, डिवाइड, है ना। तो थाउजेंड से जब डिवाइड करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, जीरो पॉइंट फोर फाइव, है कि नहीं बच्चों बोलो। ये क्या आ गया, लीटर में आ गया, है ना। अब आर क्या है, तो आर को बोलते हैं गैस कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू क्या है, zero point zero eight three litre bar पर मोल पर केल्विन। ठीक है, अब सारे की वैल्यू, और टी क्या है, टेम्परेचर। लेकिन जब भी टेम्परेचर को पुट करते हो तो किस में पुट करोगे, केल्विन में। तो दे रखा है किसमें, किसमें दे रखा है बच्चों, यहाँ पे तो दे रखा है डिग्री सेल्सियस में, तो इसको हम केल्विन में कन्वर्ट करेंगे। और आप लोगों को पता है कि डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो उसमें 273 हम लोग ऐड करते हैं। ठीक है, तो सेवन थ्री सेवन मतलब थर्टी सेवन प्लस क्या हो जाएगा, 273। ये किसकी वैल्यू आएगा बच्चों, ये टेम्परेचर की वैल्यू आएंगे किसमें, केल्विन में। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेवन प्लस थ्री जीरो, फिर यहाँ पे वन थ्री, मतलब थ्री हंड्रेड टेन केल्विन आ जाएंगे सर। किसमें, टेम्परेचर आ जाएगा केल्विन में। ठीक है, अब सारे वैल्यू यहाँ पे दे रखा है, सारे वैल्यू यहाँ पे दे रखा है, उन वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट करो, सॉल्व करो, आंसर सर। सारे वैल्यू, सारे वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है, वैल्यू लिखा हुआ है, इस फार्मूला में पुट करोगे आपको आंसर दे देंगे सर। ठीक है, तो देखो डब्ल्यू बी की वैल्यू कितना दे रखा है, डब्ल्यू बी की वैल्यू कितना दे रखा है बच्चों बताओ जल्दी से।
बोलोगे? देखो डब्ल्यू बी की वैल्यू कितना दे रखा है, वन, तो वन लिख देता हूं सर। आर की वैल्यू कितना दे रखा है बच्चों, देखो देखो यहाँ पे आर की वैल्यू zero point zero eight three और टी की वैल्यू कितना है, टी की वैल्यू देख लो यहाँ पे, देख रहे हो ना, three hundred ten kelvin, three hundred ten kelvin, clear. अब देखो यहाँ पे एम बी की वैल्यू कितना दे रखा है, एम बी की वैल्यू कितना दे रखा है, one eight five triple zero, है ना बच्चों। और वॉल्यूम की वैल्यू कितना दे रखा है, into zero point four five, clear. अब देखो इन ऊपर की वैल्यू को मल्टीप्लाई करके आप ऊपर लिख लो, है ना, और नीचे की वैल्यू को मल्टीप्लाई करके नीचे लिख लो। पहले सॉल्व करवाता हूँ, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या वैल्यू आएंगे बच्चों, बताओ जल्दी करो, नहीं करोगे तो हम ही बता दें। तो twenty five point seven three आएंगे जी, कितना आएगा, twenty five point seven three. और नीचे की वैल्यू को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएंगे, बोलो, करके देख लो। इन दोनों one eight five triple zero into zero point four five को मल्टीप्लाई करो, बोलो कितना आता है, तो eight three two five zero, eight three two five zero, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से आएंगे सर, ठीक है। अब एक बात बताओ कि अगर हम इसको डिवाइड करें, इसको क्या करें, ये किस में प्रेशर आ रहा बाबू, किस में प्रेशर आएंगे, तो देख लो यहाँ पे किस में प्रेशर आएंगे, ये बार में प्रेशर आ रहा, किस में आ रहा बच्चों, बार में प्रेशर आ रहा है, ठीक है। अब इन दोनों को सॉल्व डिवाइड कर लो, ठीक है, इन दोनों को क्या करो, डिवाइड करो, करके देखो तो जीरो पॉइंट जैसा ही सॉल्व करोगे तो जीरो पॉइंट बाबू ऐसा कुछ आएंगे, इतना बार आएगा सर, इतना क्या आएगा, बार आएगा, इतना क्या आएंगे, बार आएगा, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका सर, ये प्रेशर आ गया। अगर हमसे क्वेश्चन में ये पास्कल नहीं लिखता ना, ये क्वेश्चन में पास्कल नहीं लिखता तो हम इतना ही आंसर देते, ये आंसर सही है। किसमें है ये आंसर, तो बार में आया है, लेकिन हमसे किसमें पूछा गया था क्वेश्चन में कि बताओ ऑस्मोटिक प्रेशर किसमें, पास्कल में, है ना बच्चों। तो हमने बार में तो निकाल लिया, अब उसे क्या करना है, हमें पास्कल में कन्वर्ट करना होगा, है कि नहीं। तो देखो सिंपल है सर, सिंपल है। जब आप one bar, one bar is equal to, is equal to ten to the power five pascal होता है जी।
One bar is equal to कितने पास्कल होते हैं, ten to the power five pascal होते हैं। क्लियर? तो one bar is equal to ten to the power five pascal हो गया। तो बताओ कि इतना बार, इतना बार कितने पास्कल के बराबर होंगे? तो वन बार में इतना है बाबू, अगर हमसे पूछता दस बार में तो हम यहाँ क्या, क्या करते हैं, ten into ten to the power five करते हैं। अगर हमसे पूछता टू बार, टू बार में कितना पास्कल होगा तो two into ten to the power five pascal करते। अगर हमसे पूछता कि टू बार में कितने पास्कल होंगे तो two into ten to the power five करते। अगर हमसे पूछता कि बताओ एट बार में कितने पास्कल होंगे तो eight into ten to the power five pascal बोलते हैं ना बच्चों। मतलब जितने बार बोलेगा उसमें मल्टीप्लाई किससे कर दो, ten to the power five से मल्टीप्लाई कर दो। तो हमें तो इतना बार दे रखा था ना बाबू, तो जीरो पॉइंट, देखो इधर थोड़ा सा अच्छे से, zero point zero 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 three zero nine bar को अगर हमें पास्कल में लिखना है, पास्कल में लिखना है तो क्या करेंगे बच्चों, ये किसके बराबर हो जाएगा, तो देखो zero point zero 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 point zero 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 three zero nine into ten to the power five. ये किसमें आ जाएगा, ये किसके बराबर हो गया बाबू, ये किसके बराबर हो गया, पास्कल में आ गया। अब इसको सॉल्व कर लो जी, अब इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा देख लो बाबू, ये टेन टू द पावर अगर हम इसको मल्टीप्लाई करना चाहें तो ये ऐसा लिख सकते हैं थर्टी पॉइंट नाइन पास्कल। क्या लिख सकते हैं, थर्टी पॉइंट, जैसे देखो यहाँ से यहाँ शिफ्ट करोगे ना तो ये वैल्यू आएंगे thirty point nine into ten to the power five into ten to the power minus five, तो वो कैंसिल हो जाएगा सर। इधर देखो इसको हम इस, इस वैल्यू को सिर्फ लिखना चाहें तो लिखेंगे ten to the power nine into ten to the power minus five, और ये पहले से फाइव है बाबू, तो ये तो ये क्या, क्या होगा, कैंसिल हो जाएंगे, है ना। या तो पॉइंट हटा दो, ठीक है। तो ये ऐसे, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, थर्टी पॉइंट नाइन के बराबर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका, हो गया ना, आंसर आ गया। अगर, अगर क्वेश्चन में हमसे बोलता कि बार में ही रहने दो या पास्कल कंडीशन नहीं लिख, नहीं लगाता, तो हम यहीं पे क्वेश्चन को यहीं पे आंसर आ जाता इसका। लेकिन अगर हमें बोला गया है पास्कल में लाने के लिए तो फिर उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमको पास्कल में कन्वर्ट करना होगा, इसलिए मैंने ये करके दिखाया आप लोगों को। क्लियर? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से।